हे फ्रेंड्स हेलो आपका हम वेलकम करते हैं आपके अपनी चाइनल जॉब अपडेट्स एंड प्लिस्मेंट प्रिपरेशन में दोस्तो हमारा चाइनल आपको प्रोवाइड करेगा लेटेस्ट टेस्ट की न्यूज then इंटर्वेड कर्परेशन विट क्वेशन एंड एंजर्स एंड अलसो लेटेस्ट सिलेक्शन की आपडेट्स दोस्तो अगर आप हमारे चाइनल में नए हो तो प्लीज हमारे चाइनल को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइب कीजिए और नीचे दिये गे बैल आइकों को क्लिक की ज़लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है worried about status and infosys result तो देखिए दोस्तो आप मैंसे मेरे बहुत सारे दोस्ते जिन लोगों ने infosys का interview complete किया है और आप वेट कर रहे हैं आप बार बार चेक कर रहे हैं कि आपको मिलाया है या फिर नहीं आया है या फिर आप बार बार infosys करियर पेच पे जाके लोगेंग करके हमारा status चेंज हुआ या फिर नहीं हुआ ये चेक कर रहे है मेरे जो एक दोस्त है देवरती जी नाम है दोस्तो उन्होंने 9 September 2021 को infosys का interview complete किया है और वो वेट कर रहे है result के लिए वो हर रोज बार बार सब को पूछ रहे है कि उनका status क् देवरती जी इसलिए मैंने खास करके आपके लिए ये वीडियो अप्लोड किया है तो देवरती जी आप प्लिस टेंशन मत लीजिया आप दूसरी company का study start कीजिये बट आपको वेट करना होगा infosys का company के result के लिए क्योंकि दोस्तो देवरती जी अगर आपको rejection का mail नहीं आया है देवरती जी को इसलिए मैंने ये वीडियो बना है तो चलिए देखते है मेरे ये दोस्तने क्या answer दिया है उनका नाम मधुष मीता है तो मधुष मीता जी मैं बहुत खुश हुआ कि आपका answer पढ़कर बहुत ये अच्छा answer दिया है तो मधुष मीता जी कहती है why are you worrying about status द देखना होगा कि हमारा status under process है या फिर under review है या फिर applied है बट हम बार बार ये status नहीं देखना है मिसा हम दो या तीन दिनों के बाद एक बार देख सकते हैं बट हम पाच पाच मिनिट पे status देखकर अपना stress and depression एक्स्टा नहीं कर पा सकते तो देखे दोस्तों वहां पे देवर मदुशमिता जी कहती है they are sending offer letter batch to batch right then once the previous batch gets over they send a mail to new batch and every batch will consist of candidates from all branches just be patient hope we all get the offer letter सुनतों देखे दोस्तों बहुत ही अच्छा answer दिया है मदुशमिता जी ने तो मैं भी आप सभी को कहना चाता हूँ कि आप प्लीज बहुत ही patience के साथ वेट कीजे आपको इन पोसिस की तरफ से बहुत दी जल्द अपडेट आ जाएगा thank you for watching